तीज का अर्थ होता है तीसरा और इसे तीसरा इसलिए कहा जाता है जिकि तीज महीने के तीसरे दिन पर आता है माता पारवती ने भी घोड तप करके भगवान शंकर को अपने पती के रूप में पाया था इसलिए इस वरत को माता पार्वती और भगवान शंकर को समर्पुत करते हैं अगर इस वरत को सच्छे मन से करते हैं तो सुहा के आयू तो बढ़ती ही है साथ ही पती-पत्नी का रिष्टा साथ जन्मों तक अटूठ हो जाता है बोलो पार्वती पते पार्वादे